उत्तर प्रदेश lekhpal bharti की परीक्षा के साथ जब आपकी परीक्षा संपन्न हुई थी तो उसी समय एक न्यूज आई थी कि लगभग पंद्रह हज़ार लोग संदिग्ध हैं। पंद्रह हज़ार लोग संदिग्ध ऐसे परीक्षार्थी हैं जिन्हों, जिन पर संदेह है कि इन्होंने अनुचित साधनों का प्रयोग किया है परीक्षा में। और ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये न्यूज़पेपर में भी उस समय बाकायदा आया था और आयोग की तरफ से ही ये बयान आया था कि पंद्रह हज़ार लोग संदिग्ध हैं। उसके बाद से बहुत से अभ्यर्थी लगातार पूछ रहे हैं कि उन पंद्रह हज़ार लोगों का क्या हुआ, उनको बाहर कराया जाएगा कि नहीं कराया जाएगा, क्या री एग्ज़ाम कराया जाएगा कि नहीं कराया जाएगा। ये मतलब बहुत सारे अभ्यर्थी पूछ रहे हैं और उनका ये सवाल बिल्कुल सही भी है। अगर इतनी बड़ी संख्या में संदिग्ध लोग पाए जा रहे हैं, जहां पर आठ हज़ार वैकेंसी और पंद्रह हज़ार लोग अगर संदिग्ध होंगे तो फिर कंपटीशन कहाँ रहा और इसमें जो सही स्टूडेंट है वो कैसे चयनित हो पाएगा। तो इसके संबंध में जो अब नई अपडेट है वो मैं आपको बता दूं कि आयोग ने जो उस समय पंद्रह हज़ार लोगों का जो संदिग्ध होने की बात कही थी, उसमें मतलब ये था कि जो एसटीएफ ने, जो जांच टीम है, जांच टीम ने आयोग से जितने लोगों का डाटा मांगा था, आयोग ने एक वो संख्या बताई थी, मतलब पंद्रह हज़ार लोग। इसका मतलब ये नहीं है कि पूरे पंद्रह हज़ार लोग ने ही नकल की थी या अनुचित साधनों का प्रयोग किया था। इसका मतलब ये था कि जितने लोगों का एसटीएफ ने आयोग से डाटा मांगा कि मुझे इन लोगों का डाटा दीजिए कि इन लोगों ने कहाँ पेपर दिया और मतलब जो भी उससे संबंधित जानकारी है, तो जो वो डाटा मांगा गया था पंद्रह हज़ार लोग थे। इसका मतलब ये नहीं है कि पंद्रह हज़ार लोग संदिग्ध थे। तो अब आप पूछेंगे कि इसका मतलब क्या है। मान के चलिए कोई एक सेंटर है जहां पर पेपर हुआ, अब एसटीएफ को संदेह है कि इस सेंटर पे कुछ गड़बड़ी हुई है। अगर कुछ गड़बड़ी हुई है तो हो सकता है कि एसटीएफ ने वहाँ पे चार सौ या पाँच सौ जितने भी लोग पेपर दे रहे हैं उन सभी का डाटा ले लिया हो। अब उनमें से जो भी संदिग्ध या जो भी वास्तव में नकल करने वाले या अनुचित साधनों का प्रयोग करने वाले होंगे उनको पकड़ा जाएगा, ना कि पूरे सेंटर के सारे स्टूडेंट के साथ अहित किया जाएगा, क्योंकि किसी सेंटर में ज़रूरी नहीं है कि पूरे के पूरे सभी छात्रों ने छात्रों ने गलत किया हो। तो कुल मिला के कंक्लूज़न ये है कि पंद्रह हज़ार लोग सभी संदिग्ध नहीं है, पंद्रह हज़ार लोगों का डाटा लिया गया है, उसमें से संदिग्ध पकड़े जाएंगे और उनको बाहर किया जाएगा। तो उम्मीद तो पूरी यही है कि जितने भी लोगों ने गलत तरीके से गलत साधनों का प्रयोग करके परीक्षा में नंबर हासिल करने का प्रयास किया होगा, तो पूरी उम्मीद है कि उनको एसटीएफ बिल्कुल पकड़ के बाहर करेगी। हाँ, एक इस मामले में ये ज़रूर कहूँगा कि परीक्षा में जो ट्रांसपेरेंसी है, जो पारदर्शिता है, उसका अभाव है। जैसे ये जानकारियाँ हैं, ये सभी जानकारियाँ वास्तव में तो जो स्टूडेंट्स हैं उनके साथ साझा करना चाहिए, सार्वजनिक करना चाहिए, ताकि जो स्टूडेंट्स हैं जो पेपर दे रहे हैं उनको पता चले कि हाँ परीक्षा में क्या हुआ, क्या हो रहा है, गलत करने वाले लोग कौन हैं और उनके साथ जो उचित व्यवहार है वो किया जा सके, भविष्य में उनको डिबार किया जा सके परीक्षा देने से। धन्यवाद।